हाई गाईज दिस इस उभाष एंड वेलकम बैक टो एसेट सुलुशन्स तोड़े आम बैक बिद न्यू वीडियो ओन दिफरेंस बेट्विन नॉमिनल मिक्स एंड दिजाइन मिक्स कंक्रेट दोस्तो आज का हमारा टॉपिक जो है एक फिर से बेसिक्स के उपर है तो आप इस तो आज आपकी यह confusion clear हो जाएगी तो इस confusion को clear करने के लिए हमारी वीडियो देखते रहिए और हमारी चैनल को subscribe कर लेना अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगता है और अगर आप हमारे साथ जुड़े रहना चाहते हो तो और further delay मैं ना करते होए अपनी वीडियो स्ट इनकी जो ratio है यह अलग-लग grade of concrete के लिए vary करती है तो सबसे पहले अगर हम nominal mix की बात करें तो nominal mix का मतलब होता है कि वह वाला concrete mix जिसमें cement, sand और aggregate की ratios fix होती है इसका मतलब है कि आप उसको design नहीं करोगे वह आपको पहले से जैसे M20 की fix है तो वह fix ही रहेगी जैसे M20 की क्या होत इसमें आपको design कुछ नहीं करना है जो है वही रहनी है तो यह था nominal mix के वारे में, nominal mix अब बात आती है हम कहां यूज करते है, generally हम इसको M20 से नीचे यूज करते है या M20 तक ही यूज करते है, ठीक है काफी high-five structure में आपको इसको यूज नहीं करोगे या काफी जो अगर आप आपको इसमें कुछ नहीं करना है और इसकी strength जो है उसी के आसपास रहेगी, ठीक है इसका designer के ओपर कोई responsibility नहीं रहेगी, इसकी designer नहीं ये ratio बनाई है तो इसकी strength कम आगी है जाद आगी, इसका designer से कोई नंदर नहीं है, यह आपकी fix रहेगी, अब दूसरा हमारा mix आता है, वो है design mix, design mix में क्या होता है, कि design mix में आपको ingredients जो है, वो आपको एक particular strength की जैसे आपको मानलो आपको characteristic compressive strength आपको M40, characteristic compressive strength अगर आपको 40 चाहिए, तो उसके लिए आप M40 डिजाइन करोगे, और M40 के लिए आपको 40 उसकी characteristic compressive strength लाने के लिए, आपको अलग-लग ratio डालके आप M40, यानि कि 40 आपको compressive strength मिल जाती है, तो वो आपका design mix हो गया, design mix का को मिला के मतलब यह है कि इसमें आप सब कुछ design कर रहे हो, ठीक है, design कर रहे हो मतलब आप अपने से values find out कर रहे हो, जिस पे आपकी 40 compressive strength हा रही है, यह ता हमारा एक शोटा सा video design mix और nominal mix, I hope आपको समझ होगा, thank you, thank you very much for watching this video.